आप सभी को शलोम बशम यशुआ मशीह। मेरा नाम शासिल लुइस है और मैं आपके साथ अपने Torah पारशा के सिलसिले को कंटिन्यू कर रही हूँ। हम जो है इस्तिस्ना की किताब के Torah पारशोत के ऊपर बात कर रहे हैं। आज का जो Torah पारशा है उसका नाम है पारशा हाजेनु। वो जो कि मुझे नहीं जानते हैं, मैं उनको ज़रूर कहूँगी कि आप अपने मैसेजेस जो हैं वो W W W dot back to Torah dot com पर देख लें, सुन लें, पढ़ लें। और अगर आप फेसबुक पर हैं तो फेसबुक पर भी मेरा ग्रुप है बाइबल स्टडी इन उर्दू के नाम से। यूट्यूब पर हैं तो यूट्यूब पर मेरा चैनल है Bible sorry back to Torah के नाम से। uh, या फिर आप मेरा नाम शाज़िया लुइस के नाम से सर्च कर सकते हैं। बहुत से लोगों के लिए जो है वो Back To Torah को स्पेल करना मुश्किल है। सो, मेरा नाम शाजिया आप टाइप करें तो उम्मीद है आ जाएगा। <laughs> सो um, आज का जो Torah पारशा है इसके ऊपर बात करते हैं Torah पारशा हाजेनु। ये जो है ये सेकंड लास्ट Torah पारशा है इस्तिस्ना की किताब का। और जैसे मैंने पिछले वाले Torah पारशोत में जो था वो मेंशन किया था कि ये जो है ये ख़ज़ां की ईदों के दौरान जो है ये पढ़े जाते हैं। सो ये जो आखिरी इस्तिस्ना की किताब के जो आखिरी चंद Torah पारशा हैं ये ख़ज़ां की ईदों के साथ जुड़े हुए हैं। और ये वाला जो Torah पारशा है इसको जो है नॉर्मली जो है ये पारशा सॉरी पारशा बोल रही हूँ शबात शुआ पे जो है वो पढ़ा जाता है। मुझे इल्म है कि मैंने बहुत सी बातें जो हैं वो आपको बेशक बताई हुई हैं, Torah पारशा के मुतल्लिक जो है वो बताया हुआ है, लेकिन मैंने बहुत से जो है वो सबतों के बारे में जो है वो मैंने आपको नहीं मेंशन किया हुआ कि कि बाज़ जो ये जो ख़ास सबत बीच में आ जाते हैं तो उनके उनके भी जो है चंद एक जो ख़ास सबत हैं उनके जो हैं वो अपने नाम हैं। और आ, अगर आप यहूदियों से जो है वो बात कर रहे होंगे तो अगर आप जैसे कि ये वाला जो Torah पारशा पारशा हाजेनु इसको जो है ये शबात शुआ पे पढ़ा जाता है, सो जिसका मतलब है आ, आ, लौट आ, आने का सबत। मेरा ख्याल में मैं इस तरह से बोल सकती हूँ, लेकिन शुआ से मुराद है कि लौटना और सबत से मुराद जो है वो सबत है, ठीक है। तो ये जो सबत जो है ये योम कफ़ारा और रोश हशाना, यानी कि योम तरुआ और योम कफ़ारा की ईद के दरमियान में पड़ता है। तो पार, पारशा हाजेनु जो है इसको जो है तब पढ़ा जाता है। सो कलाम मुक़द्दस में जो है, मुकाशफ़ा की किताब में जो है मूसा नबी के गीत की बात हुई है। तो ये जो गीत, ये जो है, ये इसमें जो है पारशा हाजेनु में जो है वो हम मूसा नबी का जो है वो गीत जो है वो देखते हैं। एनीवे um, मैं इससे पहले कि मैं तफसीलात में जाऊँ, मैं आपको पहले uh, इस uh, Torah पारशा के जो है वो हवाला जा दे दूँ। आप किताब मुक़द्दस में से um, तौरेत में से इस्तिस्ना बत्तीस बाब एक से बावन आयात पढ़ेंगे। Deuteronomy chapter thirty two from verse one to fifty two. हफ्तारा में दूसरा सैमुअल बाईसवें बाब की एक से बावन आयात, Second Samuel chapter twenty two from verse one to fifty two. ब्रित खदाशा के जो हैं हवाला जात जो हैं वो थोड़े से ज़्यादा लगेंगे आपको, लेकिन मैं आपको बताती हूँ। रोमियो दस बाब चौदह से ग्यारह बाब की बारह आयात, इंग्लिश में बता दूँ, Romans chapter ten from verse fourteen to chapter eleven up to verse twelve. इब्रानियों नौ बाब उन्नीस से अट्ठाईस आयात, Hebrews chapter nine from verse nineteen to twenty eight और कुछ जो हैं वो रोमियो बारह बाब उन्नीस आयत से लेके पंद्रह बाब की नौवीं और दसवीं आयात को भी पढ़ते हैं। So Romans chapter twelve from actually just verse nineteen और फिर chapter fifteen verse nine and ten. तो ये जो है ये um, कलाम मुक़द्दस के जो हैं ये वो हवाला जाते हैं जो आप अपने लिए खुद पढ़ सकते हैं। अगर आप जो है इस्तिस्ना के जो है तीसवें बाब को जो है वो देखेंगे तो तीसवें बाब की, सॉरी इकतीसवें बाब की, ना तीसवां बाब नहीं, इकतीसवें बाब की तीसवीं आयत में, आ, मैं आ, आयत को बाब बोल गई, यहाँ पर जो है वो यूं लिखा हुआ है, Deuteronomy chapter thirty one verse thirty. सो मूसा ने इस गीत की बातें इसराइल की सारी जमात को आखिर तक कह सुनाई। और ये जो गीत जो था ये ये वो गीत है जिसको खुदावंद ने जो था वो मूसा नबी को जो था वो लिखने को जो था वो कहा था। तो आम, आम, ये जो गीत जो है ये इम्पोर्टेंट है। सो, ये जो आम, गीत जो है आ, इसको जो है मूसा का गीत बोला जाता है। इस गीत में और आ, जो खरूज का पंद्रह बाब में जो मूसा का गीत दर्ज है उसमें फ़र्क है। यहूदी लोग जो हैं खरूज के पंद्रह बाब के गीत को जो है वो मूसा का गीत नहीं बोलते हैं, बल्कि उसको सॉन्ग ऑफ the सी बोला जाता है, यानी कि समुंदर का गीत, मेरा ख्याल में आप उसको ऐसे कह सकते हैं। लेकिन आम, आ, आ, जो ये वाला जो गीत है इसको वो मूसा का गीत बोलते हैं, ठीक है। और अगर आप मुकाशफ़ा की किताब में देखें तो मुकाशफ़ा की किताब में जो है वो हमें इस गीत का जो है वो हवाला मिलता है कि उन्होंने जो है वो इस गीत को गाया। तो जैसे मैंने बताया कि ये जो है ये वाला जो Torah पारशा जो है ये ख़ास शबात शुवा वाले दिन जो है वो पढ़ा जाता है। तो अब वही बात आ जाती है कि बहुत सी बातें जो हैं हम लोगों को इल्म नहीं है। और मैं जैसे कि मेंशन करती आई हूँ कि मुकाशफ़ा की किताब को अगर आपने समझना है तो आपको जो है वो तौरेत का इल्म होना चाहिए, आपको जो है यहूदियों की तरफ से इबादत का पता होना चाहिए कि वो इबादत किस तरह से करते हैं, हैकल में खिदमत का पता होना चाहिए। सो उसके बगैर जो है मुकाशफ़ा की किताब की स्टडी को समझना जो है वो फ़ायदेमंद नहीं है। सो यहाँ पर जो है बत्तीसवें बाब में जो है आप इसको जो है वो बेसिकली अपने लिए ख़ुद पढ़ सकते हैं, मगर मैं इसमें से बत्तीसवें बाब की इक्कीसवीं आयत को जो पढ़ना चाहूँगी। मेरे साथ जो है ड्यूट्रोनॉमी चैप्टर 32 वर्स 21 को देखें, लिखा हुआ है, उन्होंने इस चीज़ के बायस जो खुदा नहीं मुझे गैरत और अपनी बातिल बातों से मुझे गुस्सा दिलाया, सो मैं भी उनके ज़रिए से जो कोई उम्मत नहीं उनको गैरत और एक नादान कौम के ज़रिए से उनको गुस्सा दिलाऊंगा। Okay, so let's break it down. इस आयत को जो मैं ज़रा थोड़ा सा जो आपको तोड़ कर जो वो समझाने की कोशिश करती हूँ। लिखा है, uh, दोबारा से मैं इस आयत को जो uh, पढ़ रही हूँ कि उन्होंने उस चीज़ के बायस जो खुदा नहीं मुझे गैरत और अपनी बातल बातों से मुझे गुस्सा दिलाया। तो यहाँ पर जो है खुदावंद जो है वो बनी इसराइल के लिए बात कर रहे हैं कि खुदावंद जो है आ, उनसे जो है वो आ, वो गुस्से में है। आ, और वही बात है कि अगर आप इन तमाम आयात को जो है वो पढ़ेंगे तो आप जानेंगे कि क्यों खुदावंद को जो था वो गुस्सा आ, आ, ये जो गुस्सा दिलाने की बात है ये क्यों हुई है। और फिर लिखा हुआ है कि सो मैं भी, ये खुदावंद कह रहे हैं, उनके ज़रिए से जो कोई उम्मत नहीं उनको गैरत और एक नादान कौम के ज़रिए से उनको गुस्सा दिलाऊंगा। तो यहाँ पर जो है जो कोई उम्मत नहीं, ये जो जो कोई उम्मत नहीं है ना, ये एक इंटरेस्टिंग लफ्ज़ है। इंटरेस्टिंग लफ्ज़ एक्चुअली मैं मेरा ख़्याल में बहुत दफ़ा जो हूँ आप लोगों को बता चुकी हुई हूँ कि जब यहूदी दानिश्वर जो हैं या मिसियानिक यहूदी उलमा जो हैं वो जब किताब मुक़द्दस की किताबों का जब की जब स्टडी करते हैं तो वो जो है वो इब्रानी लफ्ज़ों को जो है वो देखते हैं, वो आयात को देखते हैं कि कोई आयत जो है वो कहाँ पर अपीयर हो रही है। बहुत से लोग जो हैं वो मेरे साथ जो हैं वो कभी कभी नाराज़ हो जाते हैं अगर मैं उनको बताने की कोशिश करूँ कि आप नए अहदनामे में ख़तूत को या जैसे लूका की इंजील होगी कि इनको जो है आप अल्हामी जो है वो नहीं कह सकते क्योंकि उनमें जो है वो बार बार लिखा हुआ है, क्योंकि लिखा गया है या क्योंकि लिखा है या नबियों की मार्फत जो है वो कहा गया। तो खुदावंद जो है वो अपने लफ्ज़ों को जो है अपने लिए जो है वो ये नहीं कहने की करेंगे क्योंकि लिखा है, राइट। सो आप जो है वो खुद सोचें कि पुराने अहदनामे में जो है ये इस तरह से जो है वो राइटिंग कितनी बार आई है। नया अहदनामा जो है वो हमारे लिए लिखा गया है, हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए लिखा गया है, बहुत इम्पोर्टेंट है। उसको जो है आ, मैं नहीं कह सकती कि आप जो है उसके ऊपर आप उसको इग्नोर करें, आ, सिर्फ और सिर्फ पुराने अहदनामे पे ध्यान दें, जैसे कि बहुत से जो हैं वो कहने की करते हैं। नहीं, नया अहदनामा जो है वो हमारे लिए लिखा गया है, सो उसकी जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, मगर उसकी जो समझ जो है वो आपको पुराने अहदनामे के दायरे में रहकर देखनी है। पुराने अहदनामे के और यहूदियों की जो रस्म रिवाज हैं या जिसको ज़ुबानी Torah बोला जाता है कि उसको उसके उसके मुताबिक जो है आपने उनको जो है तमाम बातों को जो है वो देखना है। सो सो, इस आयत में जो है इस्तिस्ना के बत्तीसवें बाब की इक्कीसवीं आयत में लिखा है कि जो कोई उम्मत नहीं, सो कोई उम्मत नहीं, ये जो लफ्ज़ जो है वो एक और जगह पे भी जो है वो इस्तेमाल हुआ हुआ है। और वो जो है वो होज़ेया टू ट्वेंटी थ्री में है। होज़ेया दूसरा बाब उसकी तेईसवीं आयत को देखें तो यहाँ पर जो है वो यूँ लिखा हुआ है। मैंने जो है ये ख्याल नहीं किया, मेरे साथ जो है अक्सर एक प्रॉब्लम हो जाती है कि मैं जब तनाख में देखती हूँ तो तनाख में जो है आयतों की जो तरतीब है वो थोड़ी सी जो है वो फ़र्क है। और हमारी बाइबल में जो है, यानी कि उर्दू बाइबल में या इंग्लिश बाइबल में या क्रिश्चियन बाइबल अगर मैं बोलूँ तो उसमें जो है वो तरतीब जो है वो थोड़ी सी जो है वो फ़र्क है। सो यहाँ पर जो है बेसिकली जो है ये लो अमी जो लफ्ज़ जो है ये नज़र आता है। दूसरे बाब की तेईसवीं आयत में लिखा हुआ है, और मैं उसको उस सरजमीन में अपने लिए बोऊँगा और लो रामा पर रहम करूँगा और लो अमी से कहूँगा तुम मेरे लोग हो, और वो कहेंगे ऐ हमारे खुदा। सो ये लो अमी जो है ये कौन है? ये इसके लिए जो है अगर आप होज़ेया पहला बाब उसकी नौवीं आयत को देखें तो यहाँ पर जो है वो लिखा हुआ है, और उसने फरमाया कि उसका नाम लो अमी रख, क्योंकि तुम मेरे लोग नहीं हो और मैं तुम्हारा नहीं हूँगा। सो ये यहाँ पर जो है ये खुदावंद जो है वो होसेया नबी की मार्फत जो है ये कलाम कर रहे हैं, उनको कह रहे हैं। तो ये जो लो अमी है ये इब्रानी लफ्ज़ है, लो से मुराद है नहीं और अमी से मुराद जो है कौम है, ठीक है। ज़्यादातर ये जो लफ्ज़ अमी है ये खुदावंद के लोगों के लिए इस्तेमाल हुआ हुआ है, मगर इससे मुराद जो है वो कौम बनता है। और आ, आ, गैर कौमों के लिए भी जो है वो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है गोए, मगर आ, किसी किसी जगह पर जो है वो हमें कौम के लिए जो है या I mean के बनी इसराइल के हवाले से भी देखा जाए तो जहाँ तक मुझे याद पड़ता है कि मैंने गोए का जो लफ्ज़ जो है वो देखा हुआ है। तो यहाँ पर जो है ये जो कि मेरे लोग नहीं हो, तो ये जो है ये उम्मत नहीं हो, ये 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 लफ्ज़ है, ठीक है। और यही जो लफ्ज़ जो है ये हमने इस्तिस्ना उसके बत्तीस बाब की इक्कीसवीं आयत में देखा है। अगर आप मेरे साथ जो है रोमियो का ख़त उसका नौवां बाब और उसकी पच्चीसवीं आयत को भी देखें तो आपको यही जो आयत है होसेया की जो का जो रेफरेंस है ये यहाँ पर भी लिखा हुआ मिलेगा। Romans chapter nine verse twenty five लिखा हुआ है, चुनांचे होसेया की किताब में भी खुदा यूँ फरमाता है कि जो मेरी उम्मत ना थी उसे अपनी उम्मत कहूँगा और जो प्यारी ना थी उसे प्यारी कहूँगा। सो um, यहाँ पर जो है कि जो उम्मत ना थी उसे अपनी उम्मत कहूँगा, ठीक है। सो ये जो लफ्ज़ जो है जैसे मैंने बताया कि ये जो है ये आ, आ, लो आ, अमी है। और आम, आ, मैं जो मैं अब आपके साथ जो हूँ वो आयात को जोड़कर जो है आ, एक ख़ास बात का जो है वो माने समझाना चाह रही हूँ, क्योंकि इस्तिस्ना के बत्तीस बाब की इक्कीसवीं आयत में जो है वो खुदावंद जो है वो ख़ास फरमा रहे हैं कि चूँकि तुम लोगों ने ऐसा किया है, चूँकि तुम लोगों ने मेरे गुस्से को भड़काया है, गैरत दिलाई है, तो मैं जो हूँ मैं तुम्हारे तुम्हारे साथ ऐसा करूँगा कि मैं जो हूँ मैं मैं तुम्हें भी जो हूँ मैं ऐसी कौम से गैरत दिलाऊँगा जो कि नादान कौम है, ठीक है। और आम, अब अगर आप जो है मेरे साथ जो है पहला पतरस उसके दूसरा बाब और उसकी दसवीं आयत को देखें, याद रखें कि वो वाला जो इस्तिस्ना का जो हवाला जो है वो बनी इसराइल से मुखातिब हैं कि वहाँ पर बनी इसराइल की बात हो रही है। अब पहला पतरस और दूसरा बाब और उसकी दसवीं आयत को देखें। पतरस रसूल जो थे वो वैसे यहूदियों के रसूल थे, लेकिन उनके खतूत जो हैं वो मसीही कौम जो है वो पढ़ती है, राइट। सो पहला पतरस दूसरा बाब दसवीं आयत को देखें। First Peter chapter two verse ten लिखा हुआ है, पहले तुम कोई उम्मत ना थे, ठीक है, मगर अब खुदा की उम्मत हो। तुम पर रहमत ना हुई थी मगर अब तुम पर रहमत हुई। सो, आप जो हैं वो कौन है? मसीही जो है वो कौन है? मसीही जो है वो वो हैं जो कि पहले खुदावंद की कौम का हिस्सा नहीं थे, खुदावंद की कौम नहीं कहलाए जा सकते थे, मगर खुदावंद ने जो है वो उन पर अपना फजल दिखाया, खुदावंद ने जो है वो उनको अपनी तरफ बुलाया है, खुदावंद ने जो है आ, उन पर जो है वो अपना रहम किया कि वो जो है वो गैर कौमों में से निकल कर आए और खुदावंद को जो है वो अपनाएँ। और यहाँ पर जो है वो पतरस रसूल जो है वो बेसिकली अगर आप इस बाब को जो है वो पढ़ेंगे तो वो पतरस रसूल जो है वो अपने जो अपने आप को जो है ना कि गैर कौमों से हटकर तो अपने चाल चलन को जो है वो खुदावंद के हुक्मों के मुताबिक करने को कह रहे हैं कि अब जो है वो तुमने जो है वो बदकारी नहीं करनी है, बल्कि बदकारी से जो है वो परहेज़ करना है, ठीक है। सो यहाँ पर जो है वो ख़ास जो है वो मेंशन कर रहे हैं कि तुम पर जो है वो खुदावंद ने रहमत की है, अब तुम खुदा की उम्मत हो। सो दोबारा से जो है आम, आ, मैं ये वाली इस्तिस्ना के बत्तीसवीं बाब की इक्कीसवीं आयत को अगर बार बार आपके साथ पढ़ रही हूँ तो थोड़ा सा जो हूँ उसको समझाने की कोशिश करना चाह रही हूँ कि उन्होंने उस चीज़ के बायस जो खुदा ने मुझे गैरत और अपनी बात, बातिल बातों से मुझे गुस्सा दिलाया। सो मैं भी उनके ज़रिए से जो कोई उम्मत नहीं, उनको गैरत और एक नादान कौम के ज़रिए उनको गुस्सा दिलाऊँगा। मसीही जो है, वो आप उनको जो है, वो ये नादान कौम जो है, वो कह सकते हैं, क्योंकि वो उम्मत नहीं थी। मगर खुदावंद का जो है, वो याद रखें कि उन पर फजल हुआ हुआ है। सो अगर आप जो हैं, वो अपने, अपनी राहों को जो है, वो दुरुस्त नहीं करते तो खुदावंद जो है, वो इवेंचुअली जो है, वो आपको अपने लोगों में से जो है, वो काट डालेंगे। और अब मेरे साथ जो है उसकी वर्ड्स को देखें जो कि मैं समझाना चाह रही थी। जो कि मैं इस्तिस्ना के हवाले से जो समझाना चाह रही हूँ। रोमियो का ग्यारह बाब और उसकी ग्यारह आयत को। रोमन्स चैप्टर इलेवन वर्स इलेवन। यहाँ पर लिखा हुआ है, बस मैं कहता हूँ, क्या उन्होंने ऐसी ठोकर खाई कि गिर पड़े? हरगिज नहीं। यहाँ पर जो है बनी इसराइल की बात हो रही है, बल्कि उनकी लख्जिश से गैर कौमों को निजात मिली ताकि उन्हें गैरत आए। तो यहाँ पर जो है पौलुस रसूल जो है वो बनी इसराइल कौम को जो है वो आम, कह रहे हैं कि खुदावंद जो है उनको गैरत दिलाने की कर रहे हैं। अब दोबारा से जो है अगर आप इस्तिस्ना के जो है वो हवाले को देखेंगे तो आप जानेंगे कि खुदावंद जो है वो उनको गैरत दिलाने की कोशिश कर रहे हैं नादान कौम के थ्रू कि खुदावंद, क्योंकि यहूदियों की तरफ से जो है वो अगर आप देखेंगे तो आप जानेंगे कि यहूदी जो है वो बेशक जानते हैं कि मसीह जो है वो पुराने अहदनामे को उनकी बाइबल का जो है वो हिस्सा है, मसीहियों की बाइबल का हिस्सा है, मगर वो जो है वो शरीयत की बातों पर जो है वो उस तरह से नहीं चलते। और वो जो है वो जब मसीहा को देखते हैं तो वो ये देखते हैं कि मसीही जो है वो शरीयत की बातों पर नहीं चलते क्योंकि उनके मसीहा ने जो है उनको गलत तालीम दी है। और इवन दो कि वो जानते हैं कि मसीहा जो थे वो यहूदी थे, वो जो है वो उनकी आँखों पर जो है वो पर्दा पड़ा हुआ है कि वो जो है वो पहचान नहीं पा रहे कि मसीहा जो है वो उन्हीं के ही हैं। मसीहा जो है वो वही है जो कि कलाम के मुताबिक जिसने आकर शरीयत की तालीम देनी थी, जिसने आकर शरीयत की बातों को जो था वो समझाना था, बताना था, तफसील में बताना था। और यशुआ ने जो था वो ये तमाम बातें जो हैं वो ये की हैं। मगर अगर उनको जो है वो समझ नहीं आई तो उसकी वजह जो है वो ये है कि जैसे पौलुस रसूल ने कहा कि ताकि उनकी वजह से जो है गैर कौमों को निजात मिले। सो खुदावंद ने जो है, खुदावंद के जो वेज जो हैं वो आ, बिल्कुल निराले हैं कि ये जो है ये आ, ये सोचना कि आ, कि खुदावंद ने जो है वो अपनी कौम को रद्द कर दिया है। तो पौलुस रसूल जो है वो ग्यारह बाब की पहली आयत में कह रहे हैं कि आ, मेरे साथ जो है आप तो देख सकते हैं रोमन्स चैप्टर 11 वर्स वन। पस मैं कहता हूँ क्या खुदा ने अपनी उम्मत को रद्द कर दिया? हरगिज़ नहीं, क्योंकि मैं भी इसराइली अब्राहम की नस्ल और बनियामीन के कबीले में से हूँ। सो वो अपनी मिसाल देकर बता रहे हैं कि नहीं, खुदावंद ने जो है अपने लोगों को जो है वो रद्द नहीं किया। बहुत से लोग जो हैं वो सोचते हैं कि बनी इसराइल कौम को जो है वो खुदावंद ने हमेशा के लिए रद्द कर दिया। तो खुदावंद भी जो है वो कहते हैं कि क्या कोई माँ जो है वो अपनी औलाद को जो है वो भूल सकती है? नहीं। एक माँ तो भूल सकती है मगर खुदावंद जो है अपने लोगों को नहीं भूल सकते। सो खुदावंद की जो आ, अगर आ, कलाम जो है उसको हम ज़िंदा कलाम कहते हैं, सच्चा कलाम कहते हैं, तो आ, हमें इन बातों पर जो है वो यकीन करना है कि खुदावंद ने जो है आ, वो आ, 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 अपने लोगों को जो है वो नहीं छोड़ा है, क्योंकि खुदावंद का कलाम कहता है कि वो जो है वो अपनी कौम को जो है वो नहीं भूलेंगे। वो यरूशलेम के लिए वो कहते हैं कि वो यरूशलेम को जो है वो कभी नहीं भूलेंगे। तो आम, आम, पौलुस रसूल जो है वो ये बताना चाह रहे हैं कि वो भी जो है वो वो यहूदी हैं, वो इसराइली हैं, वो बनियामीन के कबीले से हैं। वो अगर खुदावंद की निजात को उन्होंने हासिल की है, यशुआ पर जो है वो ईमान लेकर आए हैं, तो वो बताना चाह रहे हैं कि खुदावंद ने जो है इसराइली कौम में से भी लोगों को जो है वो चुना है, उनको जो है वो रद्द नहीं किया, क्योंकि अगर उनको रद्द किया होता तो खुदावंद जो है वो पौलुस रसूल की तरफ या पतरस रसूल हो गए, यूहन्ना रसूल हो गए, याकूब का ख़त हमें मिलता है, you know कि जितने भी रसूल हैं तो इनको जो है वो खुदावंद ने जो है वो रद्द नहीं किया है, क्योंकि वो तमाम के तमाम यहूदी थे। सो उनकी वजह से जो है, यानी कि मसीहियों की वजह से, आ, उनके रद्द करने की वजह से जो है वो खुदावंद का जो फजल जो है वो गैर कौमों पर नाजिल हुआ है, ताकि गैर कौमें जो है वो निजात पाएँ। और जब गैर कौमें जो हैं वो जब शरीयत की बातों पर चलेंगी तो उनको जो है वो जेलसी ज़रूर होगी, उनको जो है यहूदियों को जो है वो गैरत ज़रूर आएगी, क्योंकि ये तमाम चीज़ें, ये तमाम कस्में, वादे, नबूवतें, ये सब कुछ जो है ये यहूदियों का था, ये आपका और मेरा कभी नहीं था।
ये यशुआ की वजह से जो है वो हमें मिला है। सो Parsha Ha'azinu जो है ये मूसा का वो गीत है जो कि मुकाशफ़ा की किताब में हमें लिखा हुआ मिलता है, जिसका जिक्र जो है वो मुकाशफ़ा की किताब में आ, मिलता है। सो अगर आप मुकाशफ़ा की किताब को समझना चाहते हैं तो आपको जो है Parsha Ha'azinu के साथ ये जितने भी, ये मैंने जैसे बताया कि तौरेत की बातों को जानने की ज़रूरत है, हैकल में खिदमत को जानने की ज़रूरत है, यहूदियों के के रस्म रवाज को जानने की ज़रूरत है, तो तब आप जाकर जो है मुकाशफ़े की किताब को समझ पाएंगे। एनीवे um, ये जो था ये तो एक शॉर्ट मैसेज था। खुदावंद ने चाहा तो हम अगली दफ़ा जो है वो um, इस्तिस्ना की किताब के आखिरी Torah पारशा के ऊपर बात करेंगे और um, इससे जो है उसके से हम हमारी जो Torah साइकिल है वो ख़त्म हो जाएगी। सो आप सभी को शलोम बशम यशुआ मशीह।